ओके गाईस तो हमें given है under root x plus under root x is equals to under root 8 और x की value हमें क्या करनी है? find करनी है हमें 4 option भी given है a 3 है, b under root 2 है, c 2 है और d 4 है तो x की value हमें find करनी है तो दिखो हम कैसे solve करेंगे competition level का सवाल है यह चलिए सबसे पहले हम लिख लेते हैं under root x plus under root x is equals to under root 8 अब देखिए, यहाँ पर under root x plus under root x है दोनों से common ले लेते हैं इसको तो हम under root x को जब common नकालेंगे तो यहाँ से बच जाएगा plus 1 और यहाँ से भी बच जाएगा plus 1 और इधर under root x को हम कैसे लग सकते हैं? हम इसको ऐसे लग सकते हैं under root of 2 under root 4 2 into 4 ओके next हम देखते हैं इसको कैसे लखेंगे? देखें चलिए, देखें यहाँ से बन गया 2 under root x और इधर देखिए यहाँ पर इसको दो बार लग देखेंगे under root 2 under root 4 चिक, ओके next यहाँ से देखिए यह under root 4 2 में भार आएगा तो यहाँ पर आजाएगा 2 under root x यह 2 under root 2 तो 2 से 2 cancel out हो गया next क्या बचा देखें तो यहाँ से देखिए under root x यह देखिए under root 2 बच गया अब यहाँ पर under root x को हमें इसे लख सकते हैं x की power half जब यह power half इधर जाएगी तो क्या हो जाएगा square हो जाएगा तो यहाँ लख सकते हैं x is the case to under root 2 of square तो under root 2 का square किसके बरावर होता है 2 के बरावर होता है तो x की जो value आई वो कितनी आई 2 तो इसका right answer हो जाएगा c तो guys इसी फरकार के competition level के सवाल मैं आपको लेके आता रहूँगा अगर आप channel पर नए हैं तो channel पर subscribe जरूर कर लें मिलते है next video में